अब हम लोग थर्ड चीज में आएंगे, कृषि। पशुपालन के बाद तीसरी जो सबसे बड़ी चीज थी जिसको हम लोग कृषि कहते हैं, कृषि क्रांति। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि कृषि जो था वो मानव की ऊर्जा को एकदम अत्यंत सीमित कर दिया। जैसे कि हमने बताया कि इससे पहले जो लोग शिकार और भोजन संग्रह करते थे तो ये पूरा, और अब कृषि करने लगे, कृषि कार्य चाहे वो पशुपालन हो वगैरह हो, तो सिर्फ अब इतना में ही उसको एनर्जी लगाना पड़ा, तो अब इतना ज़्यादा उसका बच जाता है। तो फिर हम लोग देखते हैं कि कृषि और कृषि के प्रकार, ये सब चर्चा हम लोग करेंगे। तो जीवन को बनाए रखने के लिए, यानी जो जीवन होता है हमारा, वो समझिए हमारा जीवन पूरी तरह से खाद्य पे भी निर्भर है। तो खाद्य, फाइबर, औषधीय पौधे एवं अन्य उत्पादों को प्राप्त करने के लिए फसलों का उत्पादन अर्थात फसल और पशुपालन को कृषि के रूप में परिभाषित किया जाता है। अगर आपको कहा जाए कि कृषि किसको कहते हैं, तो सिर्फ गेहूं उगा लेने को कृषि नहीं कहते, उसमें फसल के साथ पशुपालन भी शामिल है एग्रीकल्चर में। तो अगर एग्रीकल्चर प्रोडक्ट देखें तो उसमें पशुपालन, मछली पालन, ये सारा एक व्यापक आपको क्षेत्र मिलेगा जो कृषि में आता है। तो अगर हम देखें एशिया में भूटान और अफ्रीका में बुर्किना फासो और बुरुंडी जैसे देश कुछ ऐसे हैं जहां 90% से लोग अधिक जो है कृषि पर निर्भर है। अभी हाल फिलहाल तक हमारे देश में भी आपको 70% था ही कृषि पे आधारित, अभी भी 50% से ज़्यादा लोग कृषि पे निर्भर हैं। लेकिन अगर हम भूटान में देखें या कुछ अफ्रीकन कंट्रीज में देखें तो वहाँ 90% लोग जो है वो कृषि पे ही आश्रित है। अब कृषि में भी जैसे हमने बताया जिस तरह से पशुपालन था और ये कृषि, तो कृषि को भी दो भागों में हम लोग बांटते हैं। एक निर्वाह कृषि, जो हम जीवन निर्वाह के लिए कृषि करते हैं, जैसे कोई आप उगा लिए अनाज और आपके अपने परिवार तक ही वो सीमित रहा, बहुत कुछ हुआ तो आप अपने पड़ोसी को किसी बदले में दे दिए कि भाई हम चावल दे रहे हैं, तुम हमको दाल दे दो। तो इस तरह से यानी उसको आप बेच नहीं रहे हैं, बाजार में नहीं भेज रहे हैं, कमर्शियल नहीं कर रहे हैं, तो इस प्रकार का जो कृषि होता है उसको निर्वाह कृषि कहते हैं। उसी तरह से निर्वाह कृषि प्रणाली में इसके सदस्य जैसे ना पुत्र पूर्णतः आत्मनिर्भर होते हैं, पूरी तरह वो आत्मनिर्भर होते हैं एवं आदान प्रदान न्यूनतम होता है और पूर्णतः गैर वाणिज्यिक होता है। जैसे अगर हम देंगे भी किसी को अपना चावल या गेहूं या कुछ भी, तो वो उसका हम पैसा नहीं लेंगे, ये वाणिज्यिक नहीं होगा। तो इस प्रकार जो होता है तो उसको हम लोग निर्वाह कृषि कहते हैं।
अब देखिए ये कृषि का है, तो अभी हमने जैसे बताया था ये नोमैडिक हर्डिंग का क्षेत्र है, ये ब्लू कलर का जो आपको दिखा दिया रहा है। उसी तरह से कृषि में भी हम लोग देखेंगे निर्वाह कृषि में शिफ्टिंग कल्टीवेशन, स्थानांतरित कृषि, ये ये एरिया है। उसी तरह से हम देखेंगे सेडेंट्री इंटेंसिव एग्रीकल्चर, ये वाला एग्रीकल्चर जो है अपना इंडिया का है, ये सब एरिया, ये एरिया। तो ये सब आगे हम लोग इसका और अध्ययन करेंगे कि कृषि का। तो पहले जो था आदिकालीन, जो सबसे पहले कृषि की जाती थी आदिकालीन निर्वाह कृषि, तो इसमें क्या होता था, आदिकालीन में क्या होता था, जंगल को काट दिया जाता था और वहां खेत खेती का कार्य किया जाता था, तो इसको स्थानांतरणशील या शिफ्टिंग कल्टीवेशन कहा जाता है। उसी तरह यहां खास करके जो जहां आदिम जनजाति के लोग हैं, अभी भी अभी भी जहां प्रिमिटिव ट्राइब है, यानी प्राचीन काल के जो ट्राइब है, वो भी अभी भी शिफ्टिंग कल्टीवेशन करते हैं आपको विश्व में। तो इस प्रकार अगर हम देखेंगे कि ये जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन है, ये विश्व के अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, मध्य अमेरिका और दक्षिण पूर्व एशिया में प्रचलित है। शिफ्टिंग कल्टीवेशन कहाँ कहाँ है आपको? अफ्रीका, दक्षिण और मध्य अमेरिका में हम देखेंगे और दक्षिण पूर्व एशिया में ये प्रचलित है। तो ये देखिए सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर, अब ये है आपको, ये अभी निर्वाह कृषि की बात हम लोग कर रहे थे, तो निर्वहन कृषि का ये है मैप, आप देख लें, ये पूरा उच्च अक्षांश क्षेत्र दक्षिण अमेरिका का, ये आपका पूरा इंडोनेशिया, मलेशिया, ये सब एरिया शिफ्टिंग कल्टीवेशन इसमें किया जाता है। ये देखिए, अब ये देखिए शिफ्टिंग कल्टीवेशन अक्सर यूपीएससी एग्जाम में इससे एक न एक क्वेश्चन आपको हर साल पूछा जाता है आईएएस में। किस तरह से पूछा जाता है तो आप ये देखिए कि इसमें इसके नाम शिफ्टिंग कल्टीवेशन का विभिन्न देशों में, विभिन्न क्षेत्रों में अलग-अलग नाम से, जैसे हम जानते हैं कि इंडिया में नॉर्थ ईस्ट में झूम की कृषि कहा जाता है, उसी तरह से स्लैश एंड बर्न भी इसको कहते हैं, और इसका जो सबसे सामान्य नाम है इसका नाम है Swidden, S W I double D E N, Swidden, Swidden और स्लैश एंड बर्न। यानी इसमें होता क्या है कि जंगल के कुछ क्षेत्रों में आग लगा दिया जाता है, उससे वो वृक्ष साफ हो जाता है, वो साफ करने के बाद वहां से वो कृषि कार्य प्रारंभ करते हैं। और विभिन्न क्षेत्रों में इसको ज्योग्राफिकल, जैसे जैसे ज्योग्राफिकल चेंजेज होते हैं तो इसका नाम अलग अलग है। उदाहरण के लिए अगर हम देखें तो मध्य और दक्षिण एशिया, मध्य और दक्षिणी अमेरिका में इसको मिल्पा कहा जाता है, अफ्रीका में इसको चिमोटी कहा जाता है, दक्षिण पूर्व एशिया में इसको लदांग कहा जाता है और उत्तर पूर्व भारत में हम लोग झूम कृषि या झूमिंग कृषि कहते हैं। तो यहां इस तरह से आपको दे देगा कि अफ्रीका, इस तरह से आपका प्रश्न बनेगा कि प्रश्न निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, अफ्रीका, अफ्रीका, और इसमें दे देगा लदांग। उसी तरह से आपको दे देगा दक्षिण पूर्व एशिया और यहां दे देगा आपको चिमोटी, चिमे, चिटेमनी, सॉरी चिटेमनी, ये दे देगा। उसी तरह से दे देगा अमेरिका और वहां दे देगा आपको मिल्पा। उसी तरह से दे देगा ये आपको भारत या फिर दे देगा यूरोप और उसमें दे देगा स्लेश एंड बर्न। तो अब ये चारों पे बताएगा कि कौन सा युग्म जो है सो सम्मिलित है। इस तरह का क्वेश्चन आपसे यूपीएससी में पूछ सकता है। तो अभी हम देखें कि वैश्विक स्थिति क्या है। तो इस प्रकार के कृषि में अगर हम देखें तो विश्व के तीन प्रतिशत से भी कम लोग हैं, ठीक है। लेकिन इस कृषि में विश्व के मात्र तीन प्रतिशत लोग हैं, लेकिन अगर ज्योग्राफिकल एरिया की अगर हम बात करें तो ये बहुत बड़े एरिया में है, अर्थात ये विश्व के सातवें हिस्से यानी one by seventh part of world में ये कृषि की जाती है, विश्व में की जाती है। तो ये सबसे महत्वपूर्ण है स्थानांतरित कृषि के बारे में, स्थानांतरणशील कृषि के बारे में। अब है गहन निर्वाह कृषि बी। पहला तो जो प्रीमेटिव था वो किया, दूसरा है गहन निर्वाह, जैसे हम लोग खेत में करते हैं, साल दर साल करते हैं, उस तरह का जो कृषि होता है, खास करके जो हमारा एशिया, इंडिया और साउथ ईस्ट एशिया और पूरे विश्व में इस तरह के खेती होते हैं। तो इस प्रकार के कृषि बड़े पैमाने पर मानसून एशिया, जैसे कि हमने बताया, में घनी आबादी वाले क्षेत्रों में पाई जाती है। इसमें विश्व का लगभग 45 प्रतिशत लोग, यानी अगर हम वैश्विक स्तर पर देखें तो इस कृषि में 45 प्रतिशत लोग निर्वहन कृषि में संलग्न हैं। उसी तरह अगर हम देखें तो गहन निर्वाह कृषि मूल रूप से अगर हम देखें कि ये निर् ये जो है ये भी दो भाग में, दो भाग में, एक है चावल प्रधानता वाला और दूसरा है चावल के अतिरिक्त।
चावल के अतिरिक्त अन्य या अन्य आप लिख लें इसको अदर्स। तो इस तरह से ये दो प्रकार के हैं। अब देखें इसमें एक एक करके चर्चा करेंगे कि ये दो कहाँ हैं। तो चावल प्रधान गहन निर्वाह कृषि, इसके ज़िक्र करें हम लोग। तो इस प्रकार की कृषि में प्रति इकाई क्षेत्र पैदावार अधिक होती है, किंतु प्रति कृषक उत्पादन कम होता है। अर्थात आप ये समझिए कि अगर एक एकड़ ज़मीन है, एक एकड़ ज़मीन है तो एक एकड़ ज़मीन में इसमें क्या होता है, दो क्विंटल अनाज मान लेते हैं होता है। और ये दो क्विंटल में, लेकिन इस एक एकड़ ज़मीन पे कम से कम दस लोग शामिल हैं। तो अब ये दो क्विंटल को दस लोग में बांट दीजिए तो प्रति इकाई तो ज़्यादा हो रही है, लेकिन यहाँ इसमें क्या होता है कि वो प्रति किसान, अगर पर, पर किसान से उसको करेंगे तो बहुत कम हो जाता है। ठीक इसी का विपरीत अगर आप देखेंगे अमेरिका वगैरह में या अदर जो बड़े पैमाने पर कमर्शियलाइजेशन कृषि होती है, तो उसमें आपको ये जो एक एकड़ जमीन है उसमें मात्र मान लेते हैं कि ये दो क्विंटल हो रहा है तो सिर्फ उसका आधा एक क्विंटल होगा, लेकिन यहाँ करने वाला सिर्फ एक व्यक्ति होगा। तो इस तरह से ये जो चावल का गहन ये है निर्वाह वाला, तो इसमें है कि प्रति पैदावार अधिक होती है किंतु प्रति कृषि उत्पादन कम होता है। उसी तरह अगर हम देखें तो जैसे हमने बताया कि चावल रहित अदर देन चावल, मतलब जो अदर देन राइस जो होता है उसके बारे में, तो वो जो होता है आपको उसमें कृषि मतलब पूरी तरह से इसी से होता है। इसी तरह से आप देखेंगे जिस तरह से हम लोग चावल की गहन निर्वहन कृषि कर रहे थे उसी तरह से इसमें भी होता है, लेकिन इसमें चावल नहीं होता है। चावल के अतिरिक्त इसमें गेहूं, सोयाबीन, जौ, ज्वार जिसको सोरगम कहा जाता है, उगाया जाता है। इसमें खासियत यह होती है कि ये चावल प्रधान निर्वाह कृषि के समान ही है, किंतु अंतर सिर्फ इतना है कि इसमें सिंचाई की जाती है। अंतर सिर्फ इतना है कि इसमें सिंचाई की जा सकती है। जितना भी आपका चावल प्रधान क्षेत्र है वहां इतनी रूप से पर्याप्त तो बारिश होती है और पानी की उपलब्धता रहती है कि उसको सींचने की जरूरत नहीं पड़ती है। लेकिन ये जो है, चाहे ये आपका गेहूं हो, सोयाबीन हो या जो हो, ये सब में सिंचाई की जरूरत पड़ती है। तो ये बेसिक मेन डिफरेंस है चावल और बगैर चावल वाले क्षेत्र में। तो ये देखिए, ये आपका जो चावल प्रधानता वाला है ये है, ये देखिए ये आप देख रहे हैं कि समुद्र के तट से और जो ये काफी जहाँ सालों भर बारिश होती है, चूंकि यहाँ हिमालय है, जैसा कि हमने आपको फिजिकल ज्योग्राफी में बताया था कि यहाँ पर्वतीयकृत वर्षा होती है, इधर सूखा और इधर, तो ये एरिया जो पूरा वेट एरिया है तो यहाँ आपको चावल मिलेगा। इसी तरह इधर भी चावल आपको मिलेगा, ये पूरा, ये जापान वगैरह जितना है तो ये चावल है। और जहाँ बारिश कम होती है, सिंचाई के साधन का उपयोग करते हैं, तो वहाँ गेहूं एवं अन्य फसल, जैसे कि ये येलो कलर में जो आप देख रहे हैं, तो ये हो गया राइस प्रधान, मतलब ये चावल प्रधान, और ये हो गया चावल के बगैर वाला। तो इस तरह आपको मिलेगा।